नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटुब चैनल टेक्निकल डिलाइट में दोस्तों कोचीन शिप्यार लिम्टेड में वेकेंसी आई हुए है हुए कि सबसे पहली बात कि अगर आप चैनल पर नए है तो चैनल को सस्क्राइब करोया और इस वीडियो को अपने दोस्तों में शेयर कर्देंगें आपको लुकान ने कि चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बैल आइकन दबाना ना भूले ताकि आपको हर नोटिफिकेशन प्राप्त हो सके चलते हैं आगे हम यहां पर देख लीजिए वेकेंसी नोटिफिकेशन फॉर रेफरेंस नंबर दिया हुआ है और 28 जूम करें नोटिस है आपके पास दिन का समय नहीं बचा इस फॉर्म के अप्लाई करने के लिए इसे नेम ऑफ पोस्ट ट्रेड एजुकेशनल कॉरिफिकेशन एंड एक्स्पिरेंस तो यह वेकेंसी जो है जैसे शीट मेटल वर्कर की है तो इसके बाद देखते हैं वेल्डर के लिए वेल्डर के लिए भी स हैं तीन साल का एक्सपिरेंस चाहिए आउटफिट असिस्टेंट और कॉंट्रेक्ट इसमें भी फिटर के लिए आइटे होना चाहिए मिनिमम थ्री एर एक्सपिरेंस होना चाहिए उसके मेकैनिक डीजर इसमें भी आइटे ही पास थ्री एर का एक्सपिरेंस होना चाहिए मेकेनिक मोटर वेकल आइटी पास होना चाहिए थ्री यर का एक्सपिरियंस होना चाहिए आपका फिर आते हैं प्लंबर पर प्लंबर के भी आइटी होना चाहिए तीन साल का एक्सपिरियंस चाहिए पेंटर में भी आपको आइटी पास होना चाहिए तीन साल का एक्सपिरियं होना चाहिए Electronic mechanic में भी 3 सल का experience और ITI Instrument mechanic में Sim Shipwright Wood Machinist Air Condition Technician and draftman civil इस समय idea पास और 3 सल का अपका experience होना चाहिए ओके important date में बात करें तो 15 जोला इस FORM की last date है opening date हो चुकी थी इसकी तीस जून से ठीक है तो 15 जोला इसकी Last date है आप देख सकते हैं आज 20 तरीक है तो आपको फॉर्म जल से जल भर लेना होगा यहां पर देख सकते हैं यू आर्थ कि शीड मेटल वर्कर में 26 सीज पोष्ट है устрой में यहां पर आप नौवष्टण यहां पर aus 6-68 है Oh 21 है कि उसी तरीके से यहां पर देखी है bet email में तेरह पोस्ट है यहां 5 पोस्ट है 40 पोस्ट यहांपे 20 14 पोस्ट है एक टरीर किया अप्रीशन अपलेक्जोंग्रीचर महांनिक्रोट से लग्ट्रॉनिक तेश Echo 14 पोस्ट यहां में भी दो पोस्ट है इस तरह तोड़ा 330 सीट है यहां पर ठीक है तो कोचिन शिप्याड में यह बहुत ही बढ़िया और अच्छी रहती है यहां पर कन्वेंस बनके इसकी सेल्डी बहुत अच्छी बन जाती है यह यह वालों के लिए कि आपको कोई किसी तरह का पैर टूटा हो चाहें देखने में प्रॉब्लम होते इस तरीके से क्राइटेरियाज हैं ओके पीरियोड ऑफ कंट्रेक्ट देखें तो यहां पर आप देख रीजिए टैंप्रोरी इन नेचर एंड फॉर मिनिम्म पीरियोड ऑफ त्री यह सब्जेक्ट तू दप्रोजेक्ट रिक्वार्मेंट एंड इंडिविज्वर परफॉर्मेंस आपक 900 यह जो पे है आपका एडिशनर मिल जाएगा तो इस तरीके से आपको मिलेगा जो सेल्दी मिलना होगा उसके बाद 24,000 हो जाएगा फिर 5,000 मिल जाएगा एक्स्टा आवर का वर्क और यहां पर 24,000 हो जाएगा और एक्स्टा आवर का वर्क ठीक है यहां पर आपकी एज जो होनी चाहिए not accident 30 year on 15 जुलाई 2022 एप्लिकेंट शुद भी बॉर्न आप्टर 16 जुलाई 1992 के बाद कहीं बॉर्न होना चाहिए उससे पहले का नहीं ठीक है वह भी सी को तीन साल का relaxation मिल जाता है तो यह आपका relaxation होगे आपका जो question पूछेगा उसमें क्या होगा काम करना रहेगा उस चीज से रेलेटर वहाँ पर आपको जो भी होगा प्रेक्टिकल करवाया जाएगा उसके भिहाब पर आपको नंबर दिये जाएंगे कि objective टेस्ट जो होगा आपका online वो 35 मिनट का होगा जिसमें आपकी question होगे जनल दस मार्क से ट्रेड रिलेटेड होगे बीस मार्क का question यानि जनल कोश्चन यानि जैसे math reasoning हो गया थोड़ा हो जी के जी के जो भी हो question में इंक्लूड कर देगा वो अब इस मार्क आपको ट्रेड से रिलेटेड जिस ट्रेड या आप आते हैं पेंटर वेल्डर एलेक्ट्रिशियन फिटर तो उस ट्रेड से रिड़ेट बीस कोश्चन होगे और दियर शेर भी को निगेटिव मार्किंग वहां पर कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होगी तो आपको एक्जाम देना होगा फिर उसके भिहाब पर आपको सेकंड फेच के लिए बुलाया जाएगा ठीक है कि क्वालिफिकेशन में मैंने आपको बता ही दिया है कि आई टीय होना चाहिए और तीन सल को एक्सपीरेंस होना चाहिए यहां पर एक्सपीरेंस के बारे में देख लिजे 15-11 जुलाय तक आपका तीन साल पूरा हो जाना चाहिए अब पीडियोड अफ स्को भी सब्सक्राइब करेंगा यह आपको प्रइवाट से काम किया है तो ऑफ लेटर इसुट अप्यक्किल करने हों की प्रूफ अपर एक्सिरियोगे तो यह सब चीजे बात हों यह आपकी एक्सिरेंस से रिलेटर आप्लिकेशन पी के बारे में यहां बात कर लेते हैं तो 300 रुपय का यहां पर आप्लिकेशन फी लगेगा जो कि आपको पे करना होगा जो नॉन रिफंडेबल होगा जो रिफंड नहीं किया जाएगा आपको आप इस वेबसाइट पर विजिट करके इसका लिंक मैं आपको दे दूगा इसके केरियर पेज पर जाके CSL कोची में जाके आपको अप्लाई करना होगा दूसरी बात यहां पर यह भी है कि इसका जो आपको एक्जाम सेंटर में लेगा वो दो ही जगह का मिलेगा चाहिए हो स तो यह वेकेंसी थी जिसके बारे में मैंने आप सभी को इन्फॉर्मेशन दी अगर यह वीडियो आपके लिए हेलफुल है अगर आप हर पल की जानकारी के लिए अपडेट रहना चाहते हैं ताकि जितनी वेकेंसी आती है उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ तो इस च